Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं सीमा मिश्रा आप सबके लिए लेकर के आई हूँ आज gwarfali की बिल्कुल न्यू रेसिपी। तो यहाँ पे हमने gwarfali को ले लिया है और इसके हम अच्छे से इसके रेसे हम पहले से ही निकाल रखे हैं और अब हम इसको धुल लेंगे। रेसे निकालने के बाद हम इसको धुल लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके कई सारे नाम हैं, कुछ लोग इसको घुरथी बोलते हैं, कुछ लोग रोखऊ सेम बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने दो आलू भी काट करके ले लिया है। आलू हमें बड़े-बड़े टुकड़ों में काटना है। तो आज हम फ्रेंड्स इसकी रेसिपी जो बनाएंगे ना, वो जैसे मेरी दादी बनाती थी उसी तरह से हम आप लोगों को बताएंगे। बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पे हमने आलू काट करके और इसको फिर से हम पानी में डाल दिए थे, क्योंकि अगर हम पानी से बाहर रखेंगे तो काली पड़ जाएगी, तो इसीलिए हमने यहाँ पे पानी में इसको डाल रखा था। और अब हम इसको पानी से निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे चैनल के लिए न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इसको तोड़ करके बनाना चाहें तो आप इसको तोड़ सकते हैं, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर ना ही इसको तोड़ेंगे ना ही छोटे टुकड़ों में काटेंगे, हम इसको बड़े-बड़े टुकड़ों में ही बनाएंगे। तो यहाँ हमने अपनी जो हमारी ये घुरथी है या जो भी कहते हैं आप, तो उसको हमने निकाल लिया है पानी से। एक प्लेट में हमने इसको निकाल करके ले लिया है। और अब हम फ्रेंड्स इसको रखेंगे साइड में। और अब हम इसके मसाले तैयार करने के लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमने ले लिया हरी मिर्ची और यहाँ पे हमने लहसुन की कुछ कलियाँ ले लिया हैं, प्याज ले लिए हैं। तो हमें लहसुन को भी छील लेना है, प्याज को भी हमें काट लेना है। तो फ्रेंड्स, इसका मसाला हम बिल्कुल अलग तरीके का तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इसमें डाल दिया है, ले लिया हमने अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन और प्याज, इसको हमने ले लिया है मिक्सर जार में। और अब हम इसमें और कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे हमने दो चम्मच ले लिया है पीली वाली राई, सरसों भी इसको बोलते हैं। यहाँ पे हमने ले लिया जीरा, आधा चम्मच हमने यहाँ पे जीरा ले लिया है। फ्रेंड्स, ये सरसों वाली सब्जी जो राई वाली बनती है ना, बहुत ही अलग सा टेस्ट लगता है और बहुत ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पे हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच के लगभग साबुत धनिया। साबुत धनिया का मसाला आप तैयार करिएगा और राई के साथ बहुत ही अलग सी खुशबू आएगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने इसमें साबुत धनिया डाल दिया है। और अब हम यहाँ पे ले लिए हैं सौंफ और काली मिर्च। तो आठ से दस हम दाने हमने काली मिर्च ले लिया है और सौंफ ले लिया। अब हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसका हम अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फिर हमने गैस पे रख दिया कढ़ाई। कढ़ाई हमारी गर्म हो जाएगी तब हम इसमें तेल डालेंगे। और हमने पेस्ट बना करके उसको साइड में ले लिया है, कर लिया है अपना मसाला मैंने तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने तेल डाल दिया है। सरसों का तेल में हम बनाएंगे ये सब्ज़ी। अगर आप सरसों के तेल में बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो गया है जो।
और जब हमारा तेल यहाँ पे गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे मेथी दाना। और उसके बाद फिर हम इसमें यही अपना जो हमने मसाले का पेस्ट तैयार किया था वही हम डाल देंगे, बाकी हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। और इसको हमें अच्छे से भूनना है। फ्रेंड्स, आप इस तरह से कभी बना करके खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी। और यहाँ पे जब हमारा ये मसाला भून जाएगा तो हम उसमें डाल दिए हैं हल्दी पाउडर। और इसको हमें अच्छे से भूनना है, गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और इसको हम भूनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला भून चुका है, साइड से तेल देखिए छोड़ रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी सब्जियाँ जो हमने काट करके रखी हैं और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स और हेल्दी भी होती है ग्वार फली की सब्ज़ी। तो हम इसको यहाँ पर मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो करके हम इसको सब्जियों को भी मसालों के साथ लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छे से हम इसको भून लेंगे। और फिर उसके बाद हम डाल देंगे इसमें नमक। सब्जियों को भूनने के बाद हम उसमें नमक डाल देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने नमक डाल दिया है। तो आपके यहाँ इसको क्या कहा जाता है कमेंट करिएगा, बताइएगा। और आप लोग किस तरह से बनाते हैं। तो यहाँ पे हम डाल देंगे एक चम्मच के लगभग सब्जी मसाला। फ्रेंड्स, इस सब्जी में हम गरम मसाला नहीं डालते हैं। ये जो सरसों वाली मसाला तैयार किया जाता है ना, इसको ठंडा मसाला बोलते हैं, तो इसीलिए हम इसमें गरम मसाला नहीं डालेंगे। और हमने जो मसाले डाले हैं उसको भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको हम अच्छे से भूनेंगे। देखिए कितना टेस्टी लग रही है हमारी सब्ज़ी देखने में। और अब हम यहाँ पे डाल देंगे पानी। तो फ्रेंड्स, जिस कटोरी में हमने मसाले रखे थे उसी कटोरी में हमने पानी लेकर के डाल दिया है। तो आप अगर इसमें ज़्यादा ग्रेवी करना चाह रहे हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी डाल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे बिल्कुल सूखी सब्ज़ी बनाएंगे, हम इसमें पानी नहीं रखेंगे। तो इसीलिए हम बस आलू पकने भर की हम इसमें पानी डाले हैं। तो इसको हम ढक करके पकाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, हम इसको खोल करके दिखा रहे हैं, हमारी आलू भी पक चुकी है, सब्जी हमारी लगभग बन करके कंप्लीट हो गई है। तो आप अगर ऐसे ही रखना चाह रहे हैं तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे इसका पानी थोड़ा सा और सूखा करेंगे इसकी सब्जियों को हम अपने। देखिए कितनी टेस्टी लग रही है फ्रेंड्स, देखने से ही ये बहुत ही टेस्टी लगती है, खाने में तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है।
देखिए हमारी सब्जी। और अब हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा किचन किंग मसाला। और अभी हम सब्जियों को पकने देंगे। इसका जब अच्छे से पानी सूख जाएगा तब हम इसको निकालेंगे। और यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ी सी कस्तूरी मेथी, हाथ से क्रश करके हमने डाल दिया है। देखिए कितनी टेस्टी हमारी ये सब्जी बन करके तैयार हो गई है फ्रेंड्स। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी टेस्टी लग रही है हमारी ये जो सब्जी बन करके तैयार हुई है। खाने में तो बहुत ही टेस्टी थी। फ्रेंड्स आप इसको रोटी के साथ, पूड़ी पराठे के साथ या चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है, आप खा सकते हैं। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करिएगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मेरे वीडियोस को लाइक करिएगा और मुझे सपोर्ट करिएगा। और आपके यहाँ इसको क्या कहते हैं ये भी कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स हम आपको फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.